आज हम बनाएंगे Makar Sankranti स्पेशल चिक्की की रेसिपी। एक नहीं दो चिक्की की रेसिपी आज शेयर करने वाली हूँ और दोनों कम्प्लीटली डिफरेंट हैं। पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स और परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बताऊंगी ये रेसिपी, ताकि आप आराम से इसे घर पे बना सको, कोई भी प्रॉब्लम ना आए। अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तभी ये रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो चलिए let's start. Hello friends and welcome back to my channel. सबसे पहले आप सभी को मेरी तरफ से Makar Sankranti की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सबसे पहले हम बनाएंगे तिल गुड़ की चिक्की। इसके लिए हम ले लेंगे तिल। अनपॉलिश तिल ही हमेशा यूज़ करिएगा फ्रेंड्स। ये हल्के से, ये देखिए, लाइट ब्राउन कलर के होते हैं। पॉलिश तिल में कोई स्वाद नहीं होता, इसलिए अनपॉलिश तिल का ही यूज़ करें। एक कटोरी कोई भी सेट कर लीजिए उसके अकॉर्डिंगली। यहाँ दो कटोरी मैंने तिल ले लिए हैं। और सबसे पहले आप तिल को रोस्ट करेंगे लो फ्लेम पर, वो भी कंटिन्यूसली चलाते हुए, बिल्कुल भी छोड़िएगा नहीं। हार्डली दो से तीन मिनट लगते हैं फ्रेंड्स इसको रोस्ट होने में। ये हल्के हल्के से फूलने लगेंगे और पॉप होने लगेंगे, तब आप समझ जाइएगा कि तिल आपके अच्छी तरह से रोस्ट हो चुके हैं। और तिल जब भी रोस्ट हो जाए तो इसे तुरंत ही आप प्लेट में निकाल दें, कढ़ाई में ना रखें क्योंकि कढ़ाई गर्म होती है तो फिर नीचे वाले तिल जल सकते हैं। अब इस रेसिपी के लिए हमें जो तिल चाहिए वो कम्प्लीटली ठंडे चाहिए, इसलिए इसे ठंडे होने के लिए छोड़ देते हैं। ये टिप याद रखिएगा। यहाँ एक प्लेट को ग्रीस कर लेंगे घी से, ताकि हमारी जो चिक्की है वो आसानी से डीमोल्ड हो सके। एक कढ़ाई में एक टेबलस्पून घी ले लेंगे, घी को मेल्ट होने देते हैं और सारा प्रोसेस लो फ्लेम पे ही करना है। एक कटोरी मैंने यहाँ ले लिया है गुड़। दो कप तिल के लिए एक कप आप गुड़ ले लें, ये परफेक्ट मेजरमेंट है फ्रेंड्स। और गुड़ को अच्छी तरह से चॉप करके लीजिएगा। लो फ्लेम पे ही हम इसे कुक करेंगे और गुड़ को कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाएंगे। बिल्कुल भी इस रेसिपी में आपको छोड़ के जाना नहीं है, गुड़ बहुत ही जल्दी जल जाता है। आप पानी में इसे चेक करेंगे और किस हद तक गुड़ को पकाना है ये बताऊंगी, ताकि परफेक्ट क्रिस्पी क्रंची हमारी ये चिक्की बने, बिल्कुल चिपचिपी ना बने जो दांत में चिपकती हो। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा कड़क हुआ है, बट इतना भी कड़क नहीं हुआ है अभी, ये टूटना चाहिए उस हद तक हमें इसे पकाना है। तो मैंने फिर से इसमें ऐड कर लिया है और इसे कंटिन्यूसली चलाते जाएंगे और थोड़ा पकाएंगे। और अब देखिए मैंने निकाला है तो ये एकदम से टूट रहा है, ये देख सकते हैं आप, एकदम क्रिस्पी हो चुका है। ये देखिए, और बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। गुड़ का कलर भी आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है। तो अब मैं इसमें डालूंगी टू टेबलस्पून के करीब मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालिए, इससे इसकी रिचनेस तो बढ़ ही जाएगी, स्वाद बहुत ही लाजवाब आएगा। ये देखिए गुड़ का कलर भी चेंज हो गया। अब इसमें हम डालेंगे दो चुटकी भर बेकिंग सोडा। ये गुड़ को फ्लफी और एरी बना देगा। और साथ ही में इलायची जायफल का पाउडर थोड़ा सा डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। फटाफट से आपको करना है, गुड़ जलना नहीं चाहिए। ये देखिए बेकिंग सोडा डालने की वजह से एकदम फ्लफी हो जाता है, एकदम लाइट हो जाता है गुड़ और परफेक्ट हमारी रेसिपी बनती है। ये एकदम सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे जो हमने रोस्ट किए हुए तिल थे वो, और इसे फटाफट से मिक्स कर लेंगे और गैस को आप अब ऑफ कर लीजिएगा।
तो देखिए इसे मिक्स कर लिया है मैंने, देख सकते हैं आप, ये परफेक्ट मैंने मेजरमेंट आपको बताया है। अब जो ग्रीस की हुई प्लेट है उसमें हम सारा ये निकाल लेंगे और इसको फटाफट से दबाते हुए हम स्प्रेड कर लेते हैं प्लेट पर। और यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स एक कटोरी या ग्लास आप यूज़ कर सकते हैं जिसमें मैंने घी पीछे लगाया है और इस तरह से आप दबाते हुए इसे सेट करें ताकि इवनली हो जाए, क्योंकि बहुत ही जल्दी सेट हो जाता है, इसलिए आपको ये काम थोड़ा फटाफट करना होगा। ये देखिए एकदम परफेक्ट, अच्छी तरह से दबा दें और जब ये हल्का गर्म है तभी आप इसमें कट्स भी लगा देंगे तो इसके एजेस है ना चिक्की के एकदम परफेक्टली निकलेंगे, परफेक्टली इसके पीसेस होंगे फ्रेंड्स। अगर आप बाद में करना चाहोगे तो फिर इसके परफेक्ट पीसेस नहीं होंगे और बहुत ज़्यादा वेस्टेज होगी। अब इसे पूरा कम्प्लीटली ठंडा होने देते हैं। जब चिक्की ठंडी हो जाए तो आपको क्या करना है, थाली को थोड़ा सा इस तरह से आप कर ले और उल्टा करके आप टैप कर ले, आसानी से निकल जाएगा। यहाँ कोई बटर पेपर, पार्चमेंट पेपर की भी ज़रूरत नहीं है। ये देख सकते हैं आप, पूरी हमारी चिक्की एकदम परफेक्ट निकली है, कहीं से भी टूटी नहीं है। देख सकते हैं कितनी शाइन है ये चिक्की में, देखिए, और परफेक्ट इसकी मोटाई रखी है। आपको और मोटा चाहिए तो उस हिसाब से आप प्लेट छोटी लीजिएगा। और ये देखिए अब इसमें हमने जो कट्स लगाए थे उसके वजह से परफेक्ट पीसेस भी इसके निकल रहे हैं। इसके एजेस देखिए कितने क्लीन आए हैं, ये देखिए। सेट होने के बाद कट करना थोड़ा सा इम्पॉसिबल है, तो इस तरीके से आप सारे टिप्स फॉलो करें और चिक्की को बनाएं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर बताइएगा। Makar Sankranti आ रही है, ज़रूर बनाएं तिल गुड़ की चिक्की। और कल मैंने रेसिपी शेयर कर रही थी तिल गुड़ के लड्डू, और भी दो लड्डू मैंने शेयर करे थे, ज़रूर आप देखिएगा। एकदम परफेक्ट, ये देखिए क्या मज़ेदार ये टूट रहा है, देख सकते हैं आप कितनी क्रंची ये बनी है। चलिए मैं आपको इसकी आवाज़ सुना देती हूँ खाकर, सुनिए। हम्म, मज़ा आ गया फ्रेंड्स खा के। मुझे तो ऐसे ही क्रिस्पी चिक्की पसंद है खाना। इसे आप आराम से 15-20 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। कैसी लगी ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करें। चलिए अगली जो चिक्की की रेसिपी है कम्प्लीटली डिफरेंट रेसिपी है और ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बन जाएगी और एकदम सॉफ्ट चिक्की बनेगी। इसके लिए हम ले लेंगे एक कप तिल। तिल को अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया था, डायरेक्ट मिक्सी जार में ले लेंगे। और आधा कप काजू, काजू को रोस्ट नहीं किया है, डायरेक्टली मैंने काजू को ले लिया है। दोनों ही चीज़ को अब आपको पल्स देते हुए पीस लेना है ताकि इसका पाउडर रेडी हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पाउडर रेडी हुआ है, कोसली इसे मैंने पीसा है।
अब चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक कढ़ाई में हम ले लेंगे एक चम्मच घी और ये जो पाउडर हमने पीसा है इसको ऐड कर लेंगे। अब इसे अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे ताकि इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए और जो काजू हमने इसमें डाला था वो भी अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए। ये देखिए, इस तरह से कंटिन्यूसली चलाते हुए लो फ्लेम पे आप इसे करिएगा। तो देखिए, ये इस तरह से दरदरा इसका टेक्सचर आ गया है, देख सकते हैं आप। अब इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे हम इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप के करीब condense milk. Instant condense milk कैसे घर पे बनाते हैं इसकी टिप भी मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, ज़रूर चेकआउट करिएगा। कंडेंस मिल्क मैंने डाल दिया है, लो फ्लेम ही रखिएगा, कंटिन्यूसली इसे चलाते जाएं, एक मिनट भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स और ये पैन छोड़ने लगेगा फ्रेंड्स। ये मिक्सचर बहुत ही क्विक ये रेसिपी है। अब स्वाद के लिए इसमें डाल देते हैं इलायची का पाउडर। इसमें ना ही हमने बेकिंग सोडा यूज़ किया है, ना ही गुड़ पकाने का कोई झंझट है, बहुत ही क्विक ये रेसिपी बन जाती है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या शाइन भी आ रही है। बस एक छोटा चम्मच हमने घी डाला था। अब इसमें एक और इंग्रेडिएंट हम डालेंगे, वो है dry rose petal. Dry rose petal घर पे कैसे बनाते हैं इसकी भी टिप है मेरे चैनल पे, ज़रूर चेकआउट करिएगा फ्रेंड्स। और इसे मिक्स कर लेंगे, दैट्स इट. ये देखिए परफेक्ट ये हमारी रेसिपी रेडी हो चुकी है। पैन ये छोड़ने लग गया है। इसे पाँच मिनट पेपर पे निकाल लूँगी मैं, या बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे गरम गरम अभी हमें नीड करना होगा, यानी इसे थोड़ा सा मसलना होगा ताकि इस चिक्की पे बहुत ही बढ़िया शाइन आए। ये देखिए इस तरह से आप इसको मसल लें, क्योंकि काफ़ी गर्म होता है इसलिए पेपर का सहारा ले या कोई प्लास्टिक पे भी आप इसे कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आप कर लें। अब इसके ऊपर दूसरा पार्चमेंट पेपर लगा देंगे और इसे बेल लेंगे। मोटा पतला जैसे आपको रखना है थिकनेस उस हिसाब से आप रखें। इसके लड्डू भी बना सकते हैं। वैसे चिक्की फटाफट से बन जाती है फ्रेंड्स। और सबसे मेन खासियत बात यह है कि ये जल्दी से सेट नहीं होती, तो आपके पास टाइम रहता है इस चिक्की को बनाने के लिए। आराम से आप इसके सारे एजेस को भी अच्छी तरह से करें, स्मूथ कर ले ताकि हमारी चिक्की एकदम परफेक्ट बने। ये देखिए थोड़ा थोड़ा पेपर फोल्ड करते हुए आप इस तरह से बेलते जाए ताकि साइड के जो किनारे हैं वो भी एकदम परफेक्ट बने। अब ऊपर से भी मैं रोज़ पेटल्स ऐड कर लूँगी और इसको एक और बार मैं ऊपर पाँच मिनट पेपर लगा के बेल लूँगी ताकि ये जो रोज़ पेटल्स हमने लगाए हैं वो अंदर सेट हो जाए। आप चाहे तो चिक्की जब हम बना रहे थे तभी आप इसमें रोज़ सिरप भी ऐड कर सकते थे या आप रोज़ एसेंस भी ऐड कर सकते थे। अभी मेरे पास दोनों ही अवेलेबल नहीं थे इसलिए मैंने नहीं किया। अब इसके कट्स भी लगा लेंगे, इसी टाइम पे आप लगाइएगा, बाद में भी आप इसको कट कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट ये चिक्की बनती है और गरम गरम में लगाएंगे तो अच्छा है, फिर हमें टेंशन नहीं है। अब चलिए इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये चिक्की कम्प्लीटली ठंडी हो चुकी है और ये देखिए परफेक्ट इसके पीसेस निकले हैं। और पाँच मिनट या बटर पेपर नीचे लगाते हैं ना तो फिर एकदम आसानी से निकल जाता है, यानी कोई चिपकने वगैरह का भी टेंशन नहीं है। देखिए एकदम पतली पतली माउथ मेल्टिंग हमारी चिक्की रेडी है।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये चिक्की की रेसिपी? ना ही कोई गुड़ पकाने का टेंशन और ना ही इसमें बेकिंग सोडा ऐड किया है। एकदम क्विकली ये रेसिपी बन जाती है और सुपर सॉफ्ट और माउथ मेल्टिंग ये चिक्की बनती है। मुंह में पानी आया कि नहीं ज़रूर बताइएगा। एकदम डिफरेंट स्टाइल की रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ, तो इस Makar Sankranti कुछ हटके कुछ अलग ज़रूर बनाइएगा। चलिए, देखने से क्या होता है, इसे तोड़ के दिखाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखिए, सुपर सॉफ्ट माउथ मेल्टिंग है ना ये चिक्की, देखने से ही लग रही है ना। इसमें काजू के बदले आप बादाम का भी यूज़ कर सकते हैं, अखरोट का भी यूज़ कर सकते हैं। जो नट्स आपको पसंद है वो नट्स आप इसमें ऐड कर सकते हैं। एक हफ्ते तक आप इस चिक्की को एंजॉय कर सकते हैं। इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के आप बाहर ही रूम टेम्परेचर पे इसे स्टोर कर सकते हैं। और आगे आप मेरे चैनल पे कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं इसके लिए भी ज़रूर कमेंट करिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.